पर्चा की अगर बात रही तो पर्चा तो अगर फंस गए तो फिर तीन तेरह नहीं, फिर हाँ कह के ही जाना पड़ेगा। हाथी चलता जाता है और लोग बाग भौंकते जाते हैं, उनका काम है भौंकना, भौंकने दीजिए ना। सब हिंदू थे बहन जी, कोई कुछ नहीं था, कोई धर्म ही नहीं था। हम ये कह रहा बाप बाप है, अब बेटा निकल के भाग जाए। मोदी जी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, दुष्टों को सजा दे रहे हैं। मंदिरों का उद्धार होगा, मस्जिदों का कहाँ से होगा भाई?
नमस्कार, Dharm Gyan के दर्शकों का स्वागत है। आज हमारे साथ अध्यात्म की दुनिया से जुड़ी एक ऐसी प्रभावशाली शख्सियत हैं जो ना सिर्फ पर्चे देखकर भविष्य बताने की ताकत रखते हैं, बल्कि समस्याओं का निदान भी कर देते हैं। हमारे साथ आज मौजूद हैं कथावाचक और Spritual Guru, आध्यात्मिक गुरु आपके ऋषि कृष्ण शास्त्री महाराज जी। आपका सबसे पहले तो Dharm Gyan में स्वागत है।
Dharm Gyan के सुन रहे सभी दर्शकों को मेरा प्रेम भरा जय सिया राम, जय संकट मोचन सरकार। आप सबका भी बहुत बहुत स्वागत, अभिनंदन व वंदन।
तेईस साल की उम्र से तेईस साल की उम्र में आप अध्यात्म की दुनिया में आज लोगों को जोड़ रहे हैं और जन जन में पूरे उत्तर भारत में आपकी सभाएं लगती है, हजारों लोगों का हुजूम उसमें उमड़ता है। तो मैं सबसे पहले आपसे जानना चाहूँगी कि आपके भक्त जिस तरह से आपसे कनेक्ट होते हैं, आपके अनुयायी जो कनेक्ट होते हैं, उसको लेकर आप बताएं।
देखिए, मेरा कोई भक्त नहीं है, मेरी कोई सभा नहीं है, सब आध्यात्म जगत है। हनुमान जी की कृपा है, वो हनुमान जी पर भरोसा करते हैं, उनके भरोसे पर दरबार लगाते हैं, तो हनुमान जी की कृपा है, सब लोग आते हैं, जुड़ते हैं, उनका स्वागत होता
आप ही के दरबार में चमत्कार भी खूब होते हैं। उन्हीं चमत्कारों में से है आपका पर्ची निकालकर पर्चा लिखकर सामने वाले का भविष्य बता देना, उसकी निजी जिंदगी में क्या चल रहा है, उसकी प्रोफेशनल लाइफ में कितनी उथल-पुथल मची है, सब कुछ। कैसे?
है। एक गीत है, करते हो तुम कन्हैया मेरा नाम हो रहा है, करने वाले तो वो है, हमारा तो मात्र नाम है, लोग बदनाम कर रहे हैं, हनुमान जी कर रहे हैं सब कुछ, हम कुछ नहीं कर रहे हैं, उनकी कृपा है, वो बनी है, वो बनी रहेगी। और जिसकी प्रेरणा देते हैं उसको उठा लेते हैं। अब कोई ज्यादा धूल छानेगा, वो हमें पता है कि धूल छानने लायक नहीं, तो फिर पकड़े जाओगे, चोरी करोगे। एक आध दिन तो घर से चोरी कर सकते, रोज नहीं कर सकते ना। तो आप अगर व्यक्तिगत रूप से परेशान करोगे तो आपको खुलवाना भी पड़ेगा, जायज सी बात है।
आप पे ऊपर जो एक ईश्वरीय कृपा है, खासकर हनुमान जी की, मैं आपसे जानना चाहती हूँ, जब भी कोई आपके सामने आता है, आप उसकी समस्या के बारे में जो भी बताते हैं, जो भी आप उसका समाधान करते हैं, कैसे करते हैं? उस वक्त आप क्या कैसा महसूस करते हैं, आपके दिमाग में क्या विचार आते हैं, आप अपने आप लिखने लग जाते हैं, ये सब जानना चाहूँगी।
देखिए, मेरे मन के अंदर विश्वास रहता है, सबसे पहले विश्वास ही भगवान को आने का निमंत्रण देता है। और दूसरी बात क्या है कि जब मेरा मन कहता है कि फलाने को उठाना है, मेरा मन कहता है किसी को मैं नाम से भी उठा लेता, किसी को उसके रंग वस्त्र की पहचान से भी उठा लेता, हर स्थिति से उठा लेता हूँ। जब वो बैठ जाता है तो मैं कभी पर्चा के नीचे नहीं देखता, मैं तो ऊपर देखता हूँ, लिखता जाता हूँ, लिख लेता हूँ, बाद में पता चलता है जो लिखता है वो सही रहता है, यानी कि भगवान है इस जगत में, वो हमारी रक्षा कर रहे हैं।
कभी आपके साथ ऐसा हुआ कि आपने कभी किसी गलत इंसान को उठा लिया हो, किसी सामने वाले के बारे में कुछ गलत बता दो जो उसके साथ हुआ ना हो?
आज तक ऐसा जीवन में नहीं हुआ। और आप हमारे यूट्यूब चैनल को खोजिएगा, ऐसा ऐसा पर्चा खुला है जिनके गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंडों का भी नंबर पता चल गया, और आप हमारे यूट्यूब में से निकाल करके दर्शकों को दिखाइएगा, आज तक कोई ऐसा पैदा ही नहीं हुआ जो हनुमान जी को मात दे सके।
हनुमान जी की इसी सभा में आम जनमानस से लेकर नेताओं की भी भरमार रहती है, उनकी भी लाइन लगती है।
अरे बिल्कुल आइए, स्वागत है, कोई नेता नहीं है हनुमान जी के लिए, सब राजा तो हनुमान जी है, सब प्रजा। आइए, आपका भी स्वागत है। और बाकी पर्चा की अगर बात रही तो पर्चा तो अगर फंस गए तो फिर तीन तेरह नहीं, फिर हाँ कह के ही जाना पड़ेगा। कहाँ तक तुम खुलवाओगे वहां तक हम खोल के देंगे।
कहते हैं संकट मिटे सब पीड़ा हनुमान जी के बारे में।
संकट
आ, कहते हैं कि हनुमान जी हर बंधन से मुक्ति दिलाते हैं। मैं आपसे जानना चाहती हूँ व्यक्तिगत तौर पे आपके साथ कोई भी आपका कोई भी ऐसा अनुयायी जिसे आपने उस उसे किसी बंधन से मुक्ति दिलाने में उसकी हेल्प की हो।
देखिए, हमने तो किसी को बंधन से मुक्त नहीं किया, बस लिखा है कौन सुसंकट मोह गरीब को जो तुमसे नहीं जात है टारो। हनुमान जी सब संकटों को टालते हैं। हमारे लोग जो भी आते हैं, हमारा पहला जो उद्देश्य है, बिल्कुल करेक्ट उद्देश्य ये है कि हर स्थिति में जो हमारे धाम पर आ रहा है उसकी बातों को हमें सुनना है, उसकी समस्या का निराकरण करना है, कैसे भी हो उसको प्रसन्न होकर जाना चाहिए।
हम्म। आध्यात्मिक की दुनिया को आपने चुना है, क्यों और किस उम्र में आपको लगा कि मुझे अब इसी दुनिया में जाके आम जनमानस का कल्याण करना है, लोगों को आध्यात्मिक की दुनिया से जोड़ के उनका उद्धार करना है?
देखिए, लिख के आया भाग्योदय न बहुजन समर्जित है ना, ये एक जन्म के पुण्य नहीं होते, कई जन्म के पुण्य होते। मुझसे भगवान ने मुझे तो सिर्फ माध्यम बना दिया और मेरे माध्यम से कई लोगों का कल्याण हो रहा है, उसी में मैं प्रसन्न हूँ और होता रहे।
किस उम्र में आप इस चीज़ में जुड़े और अपने परिवार को लेकर, अपने गुरुजी को लेकर अगर आप हमारे दर्शकों को कुछ बताएं।
बचपन से, बचपन से हमारे गुरुजी वृंदावन के हैं, श्री श्री 108 श्री संतोष कृष्ण शास्त्री जी महाराज पूजनीय गुरुदेव हैं, दादा गुरु विराजमान है जहाँ पे धाम है। अब बचपन से ही जुड़े हैं और कई पीढ़ियों से जुड़े। और कहते बारह पुत्र पिता के धर्मा खेती उपजे अपने कर्मा, तो कहते हैं जिसका जो कर्म होता है वो आगे आता है।
ये तो देखिए देश भर में बहुत सारे कथावाचक हैं, बड़े-बड़े नाम हैं, देवकी नंदन महाराज जी का हो, अनिरुद्धाचार्य जी का हो, लेकिन आपकी बात इसलिए निराली कहते हैं लोग क्योंकि आपकी जनसभा में आपकी जो एंट्री होती है वो तो बाइक से होती है, एकदम धूम वाला सीन नजर आता है अनुयायियों को।
अब देखिए ऐसा है कि अब कोई व्यक्ति हमारा स्वागत करे, बाइक पर कई लोगों ने प्रश्न उठाए हैं, हमारे पप्पू भैया का हमारे हृदय में प्रेम है, हमने हृदय में स्थान बनाया। अब उनने तो हमें फोर व्हीलर गाड़ी भी दी गिफ्ट में, तो उनके हृदय में हमारे प्रति श्रद्धा है और जिस श्रद्धा में वो चाहे हम स्वीकार करेंगे ना, जाएंगे ना।
हम्म। यानी कि अभी बाइक चल रही है, बहुत जल्द अब फरारी भी।
क्या अभी समझ में नहीं आई, क्या बोले?
अभी आप बाइक से एंट्री मार रहे हैं, बहुत जल्द फरारी भी आएगी।
फरारी का मतलब?
फरारी का मतलब एक नई गाड़ी जो बहुत तेज भागती है, चमचमाती हुई।
आई गई गाड़ी रखी है नीचे, गिफ्ट में मिली है, आइएगा आपको भी घुमा देंगे। <laughs> तो मिली है, भगवान ने दिलाई।
मैं आपसे जानना चाहती हूँ, अभी जिस तरह का आपको एक पॉपुलैरिटी मिल रही है लोगों के बीच में, चैनलों में, और आज की जो तस्वीर है और पहले की तस्वीर आपके परिवार को लेकर, क्योंकि आप आप जिस परिवार से आप आए हैं, क्योंकि आपका जो फैमिली बैकग्राउंड है वो भी उतना फाइनेंशियली साउंड नहीं करता था, इसलिए कुछ अंतर आपको अब महसूस होता है।
देखिए अब ऐसा है, हम तो ऐसे ही रहते हैं बहन जी, हमारा तो स्वभाव शांत है, हमें ज्यादा दुनियादारी से मतलब नहीं रहता। हाँ भले ही अब लोगों के हृदय में कुछ भी हो, महाराज जी उठ गए तो अपने आप को नहीं, हमें कुछ नहीं, हम तो शांत स्वभाव के व्यक्ति हैं, हम हमेशा अपमान को दूर रखते हैं। गांव से जुड़े हुए व्यक्ति हैं, आप आइएगा गांव में देखिएगा जिन स्थिति परिस्थितियों में हम लोगों ने अपने जीवन का यापन किया है और जिन स्थिति परिस्थितियों में हम लोग जिए वो जीवन हमें ध्यान है और भगवान करे किसी को वो जीवन न मिले। हम हमेशा शांत स्वभाव के व्यक्ति हैं, शांत स्वभाव के रहेंगे, जनमानस का कल्याण कर रहे हैं, भगवान की कृपा है वो रहेगी।
राम मंदिर के बाद क्या आपको लगता है कि अब काशी और मथुरा की बारी आनी चाहिए?
अरे बिल्कुल सौ परसेंट आनी ही चाहिए, आएगी, उसमें कोई दोहराई नहीं, बिल्कुल आएगी।
लेकिन जिनकी मस्जिदें तोड़ी जा रही है वो तो बड़ा सवाल उठा रहे हैं कि अब मस्जिदों को बहाल रखना है, मस्जिद टूटने नहीं देंगे हम लोग।
अब देखो हाथी चलता जाता है और लोग भाग भौंकते जाते हैं, उनका काम है भौंकना, भौंकने दीजिए ना, काम तो होगा। काशी अयोध्या भी झांकी है, मथुरा काशी भी बाकी लेंगे, हमारा हक है, जो तुम लोगों ने हम पे अत्याचार किया उसका बदला लेंगे ना हम लोग, कहाँ जाएंगे, बदला तो लेना पड़ेगा।
मथुरा, काशी और आपकी अयोध्या के बाद
वो समय वो वो समय निकल गया कि आप हमें एक थप्पड़ लगाओ तो हम एक और लगवा लें, नहीं, आपने हमारे धर्म को परेशान किया और हम सबको चिन्हित करके परेशान किया तो बदला तो बनता है। रात के बाद दिन भी होती है, आपका समय था अब हमारा है, आएगा।
बार बार देखिए हर धर्म का इंसान ये कहता है कि उसका धर्म बड़ा है। आज के डेट में अगर आप मुसलमानों से पूछेंगे, मुसलमान धर्म मुसलमान मुस्लिम धर्म गुरु से पूछे तो कहेंगे कि इस्लाम सनातन से बड़ा है। और अगर जब हम बात करते हैं, देखिए संघ समाज हो गया, हिंदू संगठन हो गए, वो ये कहते हैं कि देश का जो मुसलमान है वो कन्वर्टेड मुस्लिम है, उनके पूर्वज हिंदू हैं। क्या आप भी इसमें यकीन रखते हैं?
अरे सब हिंदू थे बहन जी, कोई कुछ नहीं था, कोई धर्म ही नहीं था।
हम्म।
हम ये कह रहा बाप बाप है, अब बेटा निकल के भाग जाए उसमें बेटा जैसे बाप से गुस्सा होके घर से निकल के भाग जाए तो अपन लोग क्या करेंगे, उसको मारेंगे थोड़ी, दूसरे दिन लौट के आ जाए, उसका स्वागत है। और हमारा धर्म बड़ा था, बड़ा है, बड़ा रहे, किसी का कोई धर्म बड़ा नहीं। ये तो सब फालतू की बातें हैं। और मैं आपको सीधा स्पष्ट बता दूं, बाप बाप होता है, बेटा बेटा होता है। सनातन धर्म धर्म है। इस धर्म में बड़े बड़े महात्माओं ने अपना त्याग किया। इस धर्म में स्वयं भगवान कृष्ण बन के आए, स्वयं भगवान राम बन के आए, इसी में स्वयं भगवान परशुराम बन के आए। तो ये धर्म सबसे बड़ा है, हिंदू धर्म सबसे बेस्ट।
लेकिन जो हिंदू बहुल राष्ट्र भारत में रहकर भी जो अपने पूर्वजों को हिंदू नहीं मानते, उनका क्या? जो लोग अब ये भी आरोप लगाते हैं कि मोदी की सरकार में मुसलमान खतरे में है, मुस्लिम भारत की जो 20 से 25 करोड़ की जो आबादी मुसलमान की वो खतरे में है।
देखिए, अब समय परिवर्तन हो रहा है, मानेंगे, हम लोग लगे हैं ना प्रयास में, हम लोग इसीलिए धर्म का प्रचार कर रहे हैं, इसीलिए तो हनुमान जी ने हम लोगों को ये दिया है, लगे हैं, सबके मुंह पे तमाचा लगाएंगे और जरूर मानेंगे। और मुसलमानों की बात है तो मोदी जी किसी को परेशान नहीं कर रहे। अब अत्याचार करोगे तो परेशान तो होना पड़ेगा। और पापी की कोई जात नहीं होती है, पाप जो करता है उसकी कोई जात नहीं। आप पाप करोगे आपकी कोई जात ही नहीं है, पाप करोगे तो भोगना तो पड़ेगा, कहाँ जाओगे? हम आप किसी पे अत्याचार करें, मान लो आपके घर पे आए, जेसीबी लाए, आपका मकान गिरा दें, और आपका महाराज जी ने हमारा मकान गिरा दिया तो महाराज कहाँ से रहे, हम तो पापी हो गए ना। तो पापी की कोई जात नहीं है। मोदी जी बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, दुष्टों को सजा दे रहे हैं और मिलना भी चाहिए।
लेकिन देखिए ना, जगह जगह मंदिरों का उद्धार हो रहा है। आप काशी गए होंगे, वहाँ आपने देखा होगा, अयोध्या में देखा होगा, अब आगे भी चीज़ें हो रही है, वृंदावन में भी हो रही है, सब जगह हो रहा है। मंदिरों का उद्धार देश में भी हो रहा है, विदेशों में भी हो रहा है, इस्लामिक दुनिया में भी हो रहा है। लेकिन लोगों का कहना है मंदिरों का उद्धार तो हो रहा है, लेकिन मस्जिदों का तो कुछ भी नहीं हो पा रहा है।
अरे तो मंदिरों ही का उद्धार होगा, मस्जिदों का कहाँ से होगा भाई?
मुसलमान भी तो हमारे देश में रहते हैं।
तो मुसलमानों का स्वागत भी तो है, इतनी मस्जिदें तो बना के दी हमने। अयोध्या के बाद अलग से उन्हें जमीन दी ना, अलग से उनकी मस्जिद बन रही है ना, तो बनाओ ना, कौन मना कर रहा? मुसलमान छोड़ दें, मथुरा काशी कह दें। अभी कल ही जो ओवैसी जाकर के लोगों का विरोध करते हैं, कल ही जाकर के कहते हैं कि हम मस्जिद दोनों छोड़ने के लिए तैयार हैं, मथुरा की और काशी की, ये सब हिंदुओं का है, हमारी जमीन में आ जाओ, जहां तुम कहोगे, चाहे हमारी तो छाती फट जाए, हमारा पूरा शरीर बिक जाए, हम तो भी देते हैं, आओ स्वागत है, बनाओ। लेकिन हम पे अत्याचार करो, हमारे घर पे आके हमारे ही मकान छुड़ा लो, हमें ही सबको मार के भगा दो, ये गलत है। और उस चीज का आपको जवाब मिल रहा है।
हिंदू राष्ट्र के प्रथम प्रधानमंत्री आप किसे देखते हैं?
देखिए, मैं आपको बताऊं, हिंदू राष्ट्र वाला हमारा वैसा भी नहीं है, और हिंदू राष्ट्र तो है, प्रथम प्रधानमंत्री से मतलब ही नहीं, भगवान ही राजा है, हिंदू के राजा भगवान, तो वही प्रधानमंत्री और राष्ट्रपति है, होना भी चाहिए।
PM Modi जी के लिए अगर आप कुछ कहें।
देखिए, अगर आप राजनीति के हिसाब से पूछेंगे आ, तो मैं कुछ भी नहीं कहूंगा, विशेष रूप से कोई टिप्पणी भी नहीं कर सकूंगा।
नहीं नहीं, आपकी व्यक्तिगत राय।
लेकिन अगर हमारे जीवन के हिसाब से पूछो तो बेस्ट, अच्छा काम किए और करते रहना चाहिए। मोदी जी को बहुत बहुत धन्यवाद जो भारत को ऐसा प्रधानमंत्री मिला जिसने अन्न का त्याग किया, नीचे लेट करके हमने सुना है, नींबू पानी शायद पी करके, और अयोध्या में भगवान की स्थापना करवाई।
हम्म।
मोदी का बहुत बड़ा त्याग है और होना भी चाहिए आध्यात्मिक दृष्टिकोण से। और मोदी एक सफल प्रधानमंत्री हैं, यह हम सबके भाग्य जो मोदी जैसा प्रधानमंत्री हम सबको मिला है।
चलिए जाते जाते मोदी के बाद योगी को देखा जा रहा है, उनके लिए।
No comment.
चलिए कोई नहीं, हमसे जुड़ने के लिए और अपना कीमती वक्त हमें देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया महाराज।